Emkay Flexipack Ahmedabad Gujarat में मैं मुकुंद परमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज ये Detergent Powder का आपको दिखाते हैं और साइज वगैरह जो क्वेश्चन होता है लोगों के वो थोड़ा समझाएंगे। ये देखिए जो आगे का पाउच दिखा है ये पीछे का, पीछे का देखिए ये सेंट्रल सील यानी सेंटर में बीच में जो सीलिंग है वो सीलिंग की वजह से सेंट्रल सील बोला जाता है। और ये टू लेयर का पाउच है। कई कस्टमर हमें कहते हैं सर पूरा डीप में दिखाओ, उसका जो साइज वगैरह समझाओ, टू लेयर यानी क्या होता है, तो आज पूरा समझाते हैं। पहले तो साइज़, आप हमें कॉस्ट जब पूछते हैं तो कॉस्ट के लिए देखिए लेफ्ट टू राइट ये कितना है 12 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर यानी कि 120 mm, हम mm में गिनते हैं। और ये ऊपर से नीचे, ये देखिए ऊपर से नीचे यानी कि लेंथ हुआ, ये कितना हुआ 17 यानी 70, 17 सेंटीमीटर यानी 17 170 170 mm बोलते हैं इसको, 170। और ये आगे का जैसे होता है वैसे ही सेम पीछे का होता है। तो हमें ये टोटल आगे का विड्थ पीछे का विड्थ, जैसे आगे का 12 सेंटीमीटर था यानी 120 mm, तो पीछे का भी उतना ही होता है। और ये जो सीलिंग है वो 10 mm की पट्टी होती है इस तरफ और 10 mm की पट्टी उस तरफ, यानी दोनों तरफ 10-10, यानी कि 12 सेंटीमीटर यानी कि 120 आगे का, 120 पीछे का और 10-10 mm सीलिंग यानी बारह दो चौबीस, दो सौ चालीस प्लस ट्वेंटी यानी कि टू सिक्सटी, दो सौ साठ और ऊपर से नीचे वन सेवेंटी एम एम, यानी ये साइज हुई। और ये टू लेयर का पाउच है। आप ये पाउच जो होते हैं उसका आगे और पीछे का हमें फोटो भेज देंगे तो हम ये समझ जाएंगे कि क्या रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि हर स्टेट में आजकल, हर स्टेट में नहीं हर डिस्ट्रिक्ट में भी अब साइज चेंज होने लगी है। लोग अपने आप को कुछ यूनिक दिखाना चाहते हैं, अलग दिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए सब यूनिकनेस अलग होना चाहिए। तो साइज़ भी कई लोग अलग अलग रखते हैं, तो वो साइज़ भी समझना पड़ता है। ये देखिए टू लेयर का पाउच है और आप जैसे जानते हैं कि हम PRINTED LAMINATED POUCHES का कस्टमाइज प्रिंटिंग करते हैं, विथ सिलेंडर प्रिंट होता है। और ये पीछे आप रोल देख सकते हैं, अलग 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 रोल। और ये कई लोग हमें कस्टमर बोलते हैं कि भाई सर पूरा डीप में प्रिंटिंग दिखाओ, तो ये हम आज पूरा आपको परफेक्ट दिखा रहे हैं ताकि आप ये प्रिंटिंग को समझ सके। कई लोग हमें पूछते हैं कि सर सैंपल भेजिए। अब सैंपल हमारे लगभग 200 यानी ये 198 वीडियो शायद होगा, 198 और 199, तो ये आप देखिए कि हम पूरा लाइव दिखाते हैं आपको। ये लाइव में ये प्रिंटिंग एक एक डॉट एक एक चीज़ आपको एक एक चीज़ समझ में आती है। भारत देश में पैकेजिंग इंडस्ट्री में flexible, particularly flexible packaging industry में PRINTED LAMINATED POUCHES में हमारी तरह कोई दिखाने वाला है ही नहीं।
दोस्तों, एक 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 पाउच का एक एक प्रिंटिंग पूरा नॉलेज के साथ हम आपको समझाते हैं, समझाते इसलिए ताकि आप परफेक्ट समझ सके और सही सप्लायर को ढूंढ सके कि कैसे क्वालिटी वाइज कैसे ईमानदार सप्लायर के साथ आपको जुड़ना चाहिए। अब ये टू लेयर यानी कि होता है पॉलिस्टर फिल्म और एलडी फिल्म। इसमें बारह चालीस Micron है। साइज आपको दिखा दी कि 120 लेंथ, पीछे का 120, 240 और 20 एम एम यानी 260 बाय 170 ऊपर से नीचे 260 बाय 170। और ये टू लेयर का पाउच है। ये दस रुपया Detergent Powder का पाउच है। ये आप ये देखिए, ये लेमिनेट किया हुआ, पहले आपको पॉलिस्टर दिखाया, वो पॉलिस्टर पे प्रिंट होता है। 12 Micron Polyester फिल्म होती है। 12 Micron Polyester फिल्म को रिवर्स प्रिंट किया जाता है। आप हमारे प्रिंटिंग के वीडियो देख सकते हैं। वीडियो में जैसे सिलेंडर से प्रिंटिंग होता है तो कैसे सिलेंडर से प्रिंटिंग होता है, कैसे रिवर्स। और ये लेमिनेशन होने के बाद देखिए, ये हम हाथ पकड़ के लोगों को माइक्रोमीटर चाहिए, वो थिकनेस का मीटर चाहिए, गेज मीटर चाहिए, तब उन्हें समझ में आता है कि ये इतना थिकनेस हुआ। हम हाथ पकड़ के समझ जाते हैं कि क्या थिकनेस है। देखिए, ये पॉलिस्टर फिल्म है, रिवर्स प्रिंटिंग हुई है। प्रिंटिंग दो तरह की होती है, सरफेस और रिवर्स होती है। इसमें रिवर्स प्रिंटिंग होती है ताकि प्रिंटिंग जो इंक होती है वो बीच में चली जाए और ऊपर आपका इंक कभी बाहर ना आए, तो आपका जो प्रिंटिंग होता है उसका ग्लोसीनेस, उसका साइन वगैरह परफेक्ट दिखता है। ये पॉलिस्टर का ये लेमिनेट हो रहा है, लेमिनेशन मशीन में लेमिनेशन हो रहा है। और जो पॉलिस्टर फिल्म आपको दिखाई आगे जैसे, इसको ये जो वाइट दिख रहा है इसको एलडी फिल्म बोलते हैं। अब जो एलडी यानी Poly फिल्म, पीई फिल्म, बहुत सारे अलग अलग वर्ड लोग बोलते हैं। एलडी यानी लो डेंसिटी, जो एलडी लो डेंसिटी, वैसे एलडी पी बोला जाता है, लो डेंसिटी पॉलीइथिलीन। अब लो डेंसिटी पॉलीइथिलीन तो एलडी पीई फिल्म, लेकिन शॉर्ट में एलडी फिल्म Poly फिल्म बोलते हैं। और ये नेचुरल भी होती है और वाइट भी होती है। अगर हम थ्री लेयर मटेरियल लेते हैं तो इसमें नेचुरल एलडी फिल्म यूज़ की जाती है, और अगर टू लेयर में भी ट्रांसपेरेंट आपको विंडो वाला विंडो वाला दिखाना है तो उसमें नेचुरल फिल्म दी जाती है। और ये वाइट फिल्म, क्योंकि ये Detergent Powder का जो होता है आमतौर पे वाइट फिल्म में होता है, उनको ट्रांसपेरेंट दिखाने की ज़रूरत नहीं होती है। और थ्री लेयर में लोग लेते इसलिए नहीं है क्योंकि कॉस्टिंग महंगा पड़ता है पर पाउच, और ये टू लेयर में लेते हैं ताकि उनका कॉस्ट सही रहे, तो इसीलिए इसमें डायरेक्ट वाइट फिल्म यूज़ की जाती है। चार सिलेंडर से ये जॉब बना हुआ है। आप एक एक डीप में, कई कस्टमर बोलते हैं ऐसा डीप में प्रिंटिंग दिखाई, तो ये डीप में एक एक चीज़ हमारा कैमरा पूरा परफेक्ट एक एक चीज़ दिखाने के लिए घूमता है ताकि आप सही चीज़ को देख सके। ये देखिए, चार कलर के कॉम्बिनेशन से सी एम वाई के से ये परफेक्ट पाउच बनाया हुआ है। और परफेक्शन ही हमारा हमेशा Customer satisfaction हमेशा हमारा focus रहता है, और इसीलिए हम Customer satisfaction देते भी है। हंड्रेड परसेंट Customer satisfaction का 1996 से हमारा Track record है दोस्तों, और यही चीज़ होती है जो आपको चाहिए। आइए हमारे साथ जुड़िए और अपने बिजनेस को ग्रोथ करवाइए।